बौद्धिक संपदा आईपी आज की ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था में नवाचार उत्पन्न करने, रचनात्मकता को प्रोत्साहित करने और आर्थिक विकास को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। हालाँकि बौद्धिक संपदा अधिकारों पर बहस अक्सर पहुँच और विविधता पर उनके संभावित हानिकारक प्रभावों पर केंद्रित होती है। यह निबंध समावेशन और सशक्तिकरण के लिए एक उपकरण के रूप में बौद्धिक संपदा के वादे और संभावनाओं की जाँच करता है। वैश्विक विभाजन को पाटने, नवाचार को प्रोत्साहित करने और व्यक्तियों को, समुदायों को सशक्त बनाने की इसकी क्षमता पर जोर देता है। वैश्विक विभाजन को पाटना बौद्धिक संपदा में औद्योगिक और गरीब देशों के बीच ज्ञान साझा करने और प्रौद्योगिकी हस्तांतरण को बढ़ावा देकर वैश्विक विभाजन को पाटने की क्षमता है। बौद्धिक संपदा अधिकारों के व्यापार संबंधित पहलू जैसे अंतर्राष्ट्रीय समझौतों की बदौलत विकासशील देशों ने तकनीकी ज्ञान के व्यापक पुल तक पहुँच हासिल कर ली है। इससे उन्हें विकास में आगे बढ़ने और अपनी आर्थिक प्रगति में तेजी लाने की अनुमति मिली है। उदाहरण के लिए चीन और भारत जैसे देशों ने प्रौद्योगिकी और नवाचार में वैश्विक नेता बनने के लिए बौद्धिक संपदा का उपयोग किया है। इसके अलावा बौद्धिक संपदा विकसित और विकासशील देशों के बीच सहयोग के लिए उत्प्रेरक है। यह उन साझेदारियों को बढ़ावा देता है जो लाइसेंसिंग और प्रौद्योगिकियों के हस्तांतरण को सक्षम करके स्वास्थ्य देखभाल, नवीकरणीय ऊर्जा और कृषि जैसी महत्वपूर्ण चुनौतियों का समाधान कर सकती है। उदाहरण के लिए विकासशील देशों में सस्ती दवाओं तक पहुँच बढ़ाने में पेटेंट फार्मास्यूटिकल प्रौद्योगिकियों को साझा करना महत्वपूर्ण रहा है, जिससे स्वास्थ्य देखभाल परिणामों में सुधार हुआ है। नवाचारों को बढ़ावा देना आम धारणा के विपरीत बौद्धिक संपदा नवाचार में बाधा के बजाय समर्थकारी हो सकती है। बौद्धिक संपदा अधिकारों द्वारा प्रदान की गई विशिष्टता का वादा व्यक्तियों और संगठनों को अनुसंधान एवं विकास में निवेश करने, ज्ञान की सीमाओं को आगे बढ़ाने और तकनीकी प्रगति को आगे बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित करता है। बौद्धिक संपदा आविष्कारकों, रचनाकारों और नवप्रवर्तकों को उनकी रचनाओं पर विशेष अधिकार देकर नवप्रवर्तन की संस्कृति को प्रोत्साहित करती है, जिससे विचारों को पनपने और परिवर्तनकारी उत्पादों और सेवाओं में विकसित होने की अनुमति मिलती है। इसके अलावा बौद्धिक संपदा संरक्षण यह सुनिश्चित करता है कि नवप्रवर्तक अपनी रचनाओं से आर्थिक रूप से लाभ कमा सके, जिससे नवप्रवर्तन में और निवेश को प्रोत्साहन मिले। यह न केवल व्यक्तियों को सशक्त बनाता है, बल्कि आविष्कार की एक श्रृंखला प्रतिक्रिया भी शुरू करता है, जिससे पूरे समाज को लाभ होता है। उदाहरण के लिए स्वच्छ ऊर्जा प्रौद्योगिकियों में पेटेंट के परिणाम स्वरूप स्थायी समाधानों का विकास हुआ है और जलवायु परिवर्तन के खिलाफ वैश्विक लड़ाई में योगदान मिला है। व्यक्तियों और समुदायों को सशक्त बनाना, व्यक्ति और समुदायों को बौद्धिक संपदा द्वारा सशक्त बनाया जा सकता है, क्योंकि यह उन्हें अपने रचनात्मक और अभिनव प्रयासों की रक्षा और मुद्रीकरण करने की अनुमति देता है। इसके अलावा बौद्धिक संपदा का उपयोग हाशिए पर पड़े और स्वदेशी समूहों को मजबूत करने के लिए किया जा सकता है। बौद्धिक संपदा प्रणालियाँ पारंपरिक ज्ञान और सांस्कृतिक अभिव्यक्तियों की रक्षा कर सकती है, जिनका अक्सर कम मूल्यांकन किया जा सकता है और दुरुपयोग किया जाता है। यह स्वीकृति न केवल उनके इतिहास की रक्षा करती है, बल्कि उन्हें आर्थिक संभावनाएँ भी देती है और उनके सांस्कृतिक योगदान से जुड़े आख्यानों को परिभाषित करने का अधिकार भी देती है। खुले नवाचार और सहयोग का वादा, जबकि बौद्धिक संपदा संरक्षण महत्वपूर्ण है, सूचना और नवाचार तक समावेशन और अधिक पहुँच सुनिश्चित करने के लिए एक संतुलन बनाया जाना चाहिए। खुला नवाचार जिसमें व्यक्ति और संगठन बातचीत करते हैं और विचार साझा करते हैं, स्थापित बौद्धिक संपदा प्रणालियों के लिए एक मूल्यवान अतिरिक्त हो सकता है। Open source software, Creative Commons licence और पेटेंट पूल सहयोगी प्रथाओं के उदाहरण हैं, जो मौजूद ज्ञान को साझा करने और विस्तार की अनुमति देकर समावेश और रचनात्मकता को बढ़ावा देते हैं। इसके अलावा वैकल्पिक बौद्धिक संपदा व्यवस्थाएँ जैसे कि महत्वपूर्ण दवाओं के लिए अनिवार्य लाइसेंसिंग या पेटेंट पूल विशेष रूप से सार्वजनिक स्वास्थ्य आपात स्थितियों के दौरान कीमत और पहुँच में वृद्धि कर सकती है। बौद्धिक संपदा जीवन रक्षक प्रौद्योगिकियों तक समान पहुँच की गारंटी देने और प्रणालियों को सावधानी पूर्वक तैनात करके सभी की भलाई को बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। निष्कर्ष, जब सही ढंग से उपयोग किया जाता है तो बौद्धिक संपदा का उपयोग समावेशन और सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए किया जा सकता है। बौद्धिक संपदा में वैश्विक विभाजन को पाटने, नवाचार को प्रोत्साहित करने और व्यक्ति और समुदायों को सशक्त बनाकर सामाजिक और आर्थिक प्रगति को आगे बढ़ाने की क्षमता है। हालाँकि एक संतुलन हासिल करना महत्वपूर्ण है जो नवप्रवर्तकों और समग्र रूप से समाज दोनों के हितों को ध्यान में रखता है। बौद्धिक संपदा अपने वादे को पूरा कर सकती है और सहयोगी दृष्टिकोण और वैकल्पिक मॉडल को अपनाकर अधिक समावेशी और सशक्त दुनिया के लिए नए अवसर खोल सकती है। धन्यवाद।